शहर के तिलकगंज वार्ड में एक प्लास्टिक पाइप गोदाम में अचानक आग भड़क उठी। इससे आसपास के लोगों में भी दहशत फैल गई। आग प्लास्टिक के पाइपों में लगी। करीब 1.5 से 2 घंटे तक आग की लपटें उठती रहीं। गनीमत यह रही कि आग पर जल्द ही काबू पा लिया गया, जिससे कोई बड़ा हादसा नहीं हो सका, कोई जनहानि नहीं हुई। गौरतलब है कि इस साल की शुरुआत भी तिलकगंज स्थित तेल गोदाम में आग लगी थी। उसे बुझाने में 12 से 13 घंटे का वक्त लगा था। जानकारी के मुताबिक तिलकगंज वार्ड में नामदेव का 8000 वर्ग फीट में खाली प्लॉट है। इस प्लॉट का उपयोग गोदाम के रूप में प्लास्टिक के पाइप रखने में किया जा रहा था। दीपावली के चलते मंगलवार को यहां बच्चे पटाखा फोड़ रहे थे। इन्हीं पटाखों की वजह से पाइपों में आग लग गई। देखते ही देखते पाइपों से लपटें उठने लगीं। करीब 10 बजे पुलिस कंट्रोल रूम इसकी सूचना मिली। तत्काल ही नगर निगम की फायर ब्रिगेड मौके पर भेजी गई। 2 घंटे से भी कम समय में आग पर काबू पा लिया गया। जानकारी के मुताबिक आग लगभग 1000 वर्ग फीट एरिया में बने गोदाम में फैली थी, जिस पर समय रहते काबू पा लिया गया। आग पर काबू पाने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली। आग की लपटें व धुएं को दूर से देखा जा रहा था। लोगों का कहना था कि तिलकगंज वार्ड में तेल गोदाम, लकड़ी की टॉल व प्लास्टिक की कई गोदामें हैं। इससे आग का अंदेशा बना रहता है।
सर्व सुविधायुक्त नेशनल हॉस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उपचार और ऑपरेशन की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ मिल रहा है आयुष्मान भारत निरामय योजना का लाभ। आयुष्मान जन आरोग्य योजना के तहत सभी प्रकार के मेडिक्लेम की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ लेजर कैंसर, अस्थि रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूति रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उपचार किया जाता है। कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अब रीवा के नेशनल अस्पताल में उपलब्ध है। नेशनल हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं। आयुष्मान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 7566831551 पर। हमारा पता है नेशनल हॉस्पिटल समान तिराहा रीवा। संपर्क करें 07662359974 पर या फिर संपर्क करें 8602885990 पर।